हेलो दोस्तों, आपका मेरे चैनल में स्वागत है। आज मैं बना रही हूँ विंटर की सबसे पहली जो मटर आती है ना तो मटर का निमोना बना रहे हैं, जो हर यूपी बिहार के लोगों को बहुत ही पसंद आते हैं। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। यहाँ पे देखिए मैंने सबसे पहले 250 ग्राम मटर लिए हैं, मैंने छील लिया था और धनिया पत्ता और हरी मिर्च लिए। सबसे पहले मैं मटर को जो है कच्चे मटर को ग्राइंड कर लूँगी और साथ में ही देखिए मैंने एक यहाँ पे कढ़ाई चढ़ा दिया, मैंने दो चम्मच तेल डाला और ये ठंड ठंडे के समय में ना, विंटर के समय में नए नए आलू आते हैं तो आलू को मैंने छोटे छोटे काट कर उसे भून, फ्राई कर लिया था। अब देखिए बचे हुए तेल में मैंने एक चम्मच जीरा डाला है, साबुत जीरा डाल के इसे क्रैकल होंगे और यहाँ पे मैंने वन पिंच हींग डाला है। हींग डालने से मटर का स्वाद जो है बहुत टेस्टी होता है और इससे गैस की भी प्रॉब्लम नहीं होती है। और यहाँ पे मैंने एक मीडियम साइज़ का बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे, इसे अच्छे तरीके से फ्राई करेंगे। फ्राई करने के बाद मैंने जो मटर को ग्राइंड करके रखा था इसे हम एक बार भून लेंगे। इसे दो से तीन मिनट तक मटर को भुनेंगे और साथ ही मैं यहाँ पे साबुत मटर भी इसमें ऐड कर रही हूँ। मैंने यहाँ पे कुछ पीसे हुए मटर रखे थे और कुछ साबुत मटर रखे थे। उससे निमोना का टेस्ट ना बहुत ही अच्छा लगता है। अब इसे हम एक से दो मिनट तक फ्राई करेंगे। अब मैं इसमें एक चम्मच हल्दी पाउडर डालूँगी और साथ ही में मैं अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। आप चाहो तो अदरक लहसुन, धनिया पत्ता और मिर्ची की चटनी के साथ ही पीस सकते हैं। मैंने यहाँ पे अलग से पीसा था, उस समय मैंने धनिया पत्ते की चटनी में मैंने नहीं पीसा था। अब हम इसे अदरक लहसुन को एक से दो मिनट तक भुनेंगे। भुन जाने के बाद हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। मसाला हमें इसमें बहुत ज़्यादा मसाला यूज़ नहीं करना है। देखिए मैं इसमें एक चम्मच धनिया पाउडर डाल रही हूँ और आधे चम्मच जीरा पाउडर डालेंगे। जीरा पाउडर डाल के इसे अच्छी तरीके से भुनेंगे, जिससे मसाले जो है एकदम मिश्रण में अच्छे तरीके से मिल जाए। और साथ ही यहाँ पे मैं नमक डाल रही हूँ। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार ऐड कर सकते हैं। ये देखिए पूरे अच्छी तरीके से मसाले मिल जाने के बाद हम इसमें जो चटनी पीस के रखे थे धनिया पत्ता और, और मिर्ची की, वो चटनी इसमें ऐड करेंगे। यहाँ पे देखिए ये मैंने ग्राइंडर में पीसा था, इसमें हम ऐड कर देंगे और इसे एक से दो मिनट तक चलाएँगे और अच्छी तरीके से भूनेंगे। इस तरह हमें गैस का फ्लेम जो है मीडियम ही रखना है, बहुत ज़्यादा हाई और बहुत ज़्यादा लो पे नहीं रखेंगे। ये देखिए ये पूरा चटनी जो है कितने अच्छी तरीके से कढ़ाई मसाले के साथ मिल गई है। अब हम उसी ग्राइंडर में लगभग एक गिलास पानी डालेंगे और जो बाकी जो चटनी जो साइड साइड में लगी रहती है ना वो अच्छे तरीके से धुल जाएगी और इसमें पानी ऐड कर लेंगे। आप इसमें पानी अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग रख सकते हैं। आपको गाढ़ी चाहिए तो गाढ़ी रखिए और आपको अगर पतली ग्रेवी चाहिए तो पतली रख सकते हैं। मैंने यहाँ पे लगभग दो गिलास पानी ऐड किया है। ये देखिए थोड़ी पानी कम लग रहे थे तो मैंने अलग से पानी रखे और इसे हम ढककर तीन से चार मिनट तक बॉयल होने तक पकाएँगे, जिससे ये अच्छी तरीके से बॉयल हो जाए और मटर जो है बहुत अच्छे तरीके से पक जाए। जो साबुत मटर है वो पक जाए। इसमें देखिए मैंने जो आलू फ्राई करके रखे थे वो आलू भी ऐड कर दिए। इसे अच्छी तरीके से चला लेंगे और एक से इसे कम से कम चार से पाँच मिनट तक बॉयल आने तक पकाएँगे। इसमें कम से कम दो तीन बॉयल आना चाहिए। अब हम इसे ढक देंगे।
अब मैं इसमें एक चम्मच गरम मसाला पाउडर डाल रही हूँ। आप गरम मसाला अवॉइड कर सकते हैं, आप चाहो तो डाल भी सकते हो और नहीं तो आप नहीं भी डाल सकते हो। आप चाहो तो इसमें स्प्रिंग अनियन आते हैं ना, उसे बारीक बारीक काट के स्प्रिंग अनियन मिला सकते हो और लहसुन की जो फलियाँ मिलती हैं, लहसुन की फलियाँ भी इसमें ऐड कर सकते हो। ये देखिए हमारा सब्ज़ी बन के तैयार हो गया है निमोना। ये बहुत सर्दी के समय में ना बहुत ही टेस्टी और बहुत ही यमी लगते हैं। और सर्दी का जब मौसम स्टार्ट होता है ना, एकदम करंट करंट में जो मटर मिलते हैं ना, बहुत ही नरम रहते हैं, बहुत ही अच्छे लगते हैं। तो आप इसे एक बार घर में ज़रूर ट्राई करिएगा और अपने फ्रेंड फैमिली के साथ मेरी इस वीडियो को शेयर करिएगा। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक, कमेंट, शेयर करना मत भूलिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। और मैं देखिए निमोना को चावल और रोटी और थोड़े प्याज के साथ सर्व कर रही हूँ। आपको ये वीडियो कैसे लगी मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। Bye bye.